Haloalkane के Conversion के दूसरे वीडियो में पुनः आपका स्वागत है। नमस्कार आदाब, मैं SHAMSHER ALI, founder of Vivo chemistry YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम लोग क्वेश्चन नंबर 6 से देखेंगे, क्योंकि Conversion के पहले वीडियो में हम लोग क्वेश्चन नंबर 5 तक देख चुके थे। तो अब स्टार्ट करते हैं और अब देखते हैं कि आपका सवाल क्या है। सवाल है Ethanol to Ethyl Fluoride, मतलब Ethanol से आपको इथाइल फ्लोराइड बनाना है। तो देखिए, यह है आपका Ethanol C H three C H two O H, जिसको हम लोग Ethanol कहते हैं, और आपको बनाना है इथाइल फ्लोराइड, यानी कि C H three C H two और एफ। तो देखिए, अल्काइल फ्लोराइड यहां आपको बनाना है। तो अल्काइल फ्लोराइड बनाने के लिए दो ही मेथड होते हैं, और भी मेथड है। मेनली अगर हैलोजन एक्सचेंज मेथड की बात की जाए तो दो मेथड है, एक फिंकेलस्टीन रिएक्शन जिससे हम आयोडाइड बनाते हैं, और एक है स्वार्ट्ज रिएक्शन जिससे हम फ्लोराइड बनाते हैं। तो हम यहां स्वार्ट्ज रिएक्शन का ही इस्तेमाल करेंगे, लेकिन चेक करेंगे कि क्या डायरेक्ट भी रिएक्शन हो सकता है। तो डायरेक्ट रिएक्शन नहीं होगा, हम लोग टर्मिनल, सॉरी, स्टेप वाइज चलेंगे। तो देखिए, सबसे पहले Ethanol को हम लोग क्या करते हैं, इथाइल क्लोराइड में चेंज कर देते हैं या इथाइल ब्रोमाइड में चेंज कर देते हैं, और उसके बाद हैलोजन एक्सचेंज मेथड यानी स्वार्ट्ज रिएक्शन हम लोग लगा देंगे, फिर हमारा इथाइल फ्लोराइड तैयार हो जाएगा। तो कैसे बनेगा जरा चेक करिए। ये है आपका C H three C H two O H यानी Ethanol, और Ethanol का हमने थायोनिल क्लोराइड से रिएक्शन कराया पायरिडीन की उपस्थिति में। पायरिडीन की उपस्थिति में रिएक्शन कराने के बाद आपको क्या मिलेगा, आपको मिलेगा C H three C H two C L, क्योंकि इथाइल क्लोराइड मतलब अल्काइल क्लोराइड बनाने का ये सबसे प्योर मेथड है, इसलिए हमने इसका इस्तेमाल कर लिया। और ये प्रोसेस क्या है, डार्जेन प्रोसेस। क्या है जी, डार्जेन प्रोसेस, या इसी को डार्जेन रिएक्शन भी कहते हैं। अब देखिए, क्लोराइड तो हमने बना लिया, अब फ्लोराइड हमको यहां लेके आना है, तो हैलोजन एक्सचेंज मेथड। आप क्या करिए, यहां सिल्वर फ्लोराइड या मर्क्यूरस फ्लोराइड या कोबाल्टेट ट्राइफ्लोराइड का इस्तेमाल कर लीजिए। तो AgCl यहां से बाहर निकल जाएगा, और AgCl बाहर निकल करके जैसे ही जाएगा F अंदर आएगा, और F अंदर आएगा तो आपका प्रोडक्ट क्या तैयार हो जाएगा, CH3 CH2 और फिर आपका बन गया F, यानी कि आपका बन गया इथाइल और उसके बाद फ्लोराइड। ये आपका कंपाउंड तैयार हो गया। तो चलिए आप इसको नोट डाउन करिए। और इस रिएक्शन को क्या कहते हैं? इस रिएक्शन को कहते हैं स्वार्ट्ज रिएक्शन। यहां लिख देते हैं, यही लिख देते हैं, इसको क्या कहते हैं? स्वार्ट्ज रिएक्शन। रैसिंग प्रोसेस के द्वारा भी हम लोग फ्लोरोबेंजीन का निर्माण कर, आ, करते हैं, फ्लोरोअल्केन का भी निर्माण कर सकते हैं, लेकिन ये थोड़ा आसान मेथड है, हेलोजन एक्सचेंज है तो काफी आसानी से हो जाती है। देखिए फ्लोरीन अंदर आया, क्लोरीन बाहर आया, एक्सचेंज हुआ है। हेलोजन तो दोनों है, लेकिन फ्लोरीन ज्यादा ज्यादा रिएक्टिव होता है और क्लोरीन उससे थोड़ा कम, तो इसलिए फ्लोरीन अंदर आता है, क्लोरीन बाहर जाता है, AgCl बन करके। तो यहां लिख देंगे माइनस AgCl। Clear हुआ? आप Hg2F2 का भी इस्तेमाल कर सकते थे। तो चलिए आप इसको लिखिए, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। तो अब नेक्स्ट है हमारा ब्रोमोमीथेन टू प्रोपेनोन, यानी ब्रोमोमीथेन से प्रोपेनॉन में कन्वर्ट करना है। तो देखिए जरा, यह है आपका ब्रोमोमीथेन और यह है आपका प्रोपेनॉन। ब्रोमोमीथेन में एक कार्बन है, प्रोपेनॉन में तीन कार्बन है। इसका मतलब क्या है कि ऐसा रिएक्शन कराया जाए कि कार्बन एटम की संख्या तीन हो जाए। तो सबसे पहले हम दो के बारे में सोचते हैं, हमारे पास एक है और एक और ऐड करने के बारे में सोचते हैं। तो हम लोग कार्बन एटम की संख्या को बढ़ाने के लिए हमेशा अल्कोहलिक केसीएन से रिएक्शन कराते हैं, और अल्कोहलिक केसीएन से जैसी रिएक्शन होती है तो सीएन जा करके जुड़ जाता है पेरेंट चैन में। तो जरा चेक करिए कैसे रिएक्शन होगी। देखिए ये है CH3Br यानी कि ब्रोमोमीथेन, इसका आपने रिएक्शन कराया अल्कोहलिक केसीएन से, अल्कोहलिक केसीएन से रिएक्शन कराया। आप यहां इथेनॉलिक और H2O भी लिख सकते हैं, ऐसे EtOH ethanol और फिर H2O यहां लिख देते हैं, या अल्कोहलिक केसीएन भी आप लिख सकते हैं, ऐसे भी, दोनों में से कोई एक ही लिखे तो बेहतर। अब आगे बढ़ते हैं। तो देखिए यहां से ब्रोमीन और यहां से पोटेशियम बाहर निकलेगा, माइनस केसीएन करके बाहर निकाल देंगे, सीएन आकर के यहां जुड़ जाएगा, तो क्या बनेगा CH3 और फिर CN। आपको मिल गया एसिटाइल नाइट्राइल, ऐसे सॉरी एसीटोनाइट्राइल। तो इसको हम लोग मिथाइल साइनाइड भी कह सकते हैं, इथाइल नाइट्राइल भी कह सकते हैं, इथाइल नाइट्राइल भी कह सकते हैं, या इसी को हम लोग क्या कह सकते हैं, एसीटो नाइट्राइल। बात क्लियर हो रही है? एसीटोनाइट्राइल ये है आपका नाइट्राइल ग्रुप और दो कार्बन एटम है इसमें, तो क्या हो गया एसीटोनाइट्राइल। अब हम सोचेंगे कि भाई हमारा तीसरा कार्बन कैसे मिलेगा। तीसरा कार्बन मिलने के लिए देखिए आपके पास ग्रिग्नार्ड रिएजेंट तो मौजूद होगा। <laughs> क्या मौजूद होगा, ऐसे तो लिखना ही है। तो आपको याद होगा अल्काइल मैग्नीशियम हैलाइड को ग्रिग्नार्ड रिएजेंट कहते हैं।
अल्काइल मैग्नीशियम हैलाइड को ग्रिग्नार्ड रिएजेंट कहते हैं। तो हमको, हमारे पास कितना कार्बन है, दो, एक और चाहिए। तो अल्काइल की जगह क्या अगर मिथाइल हम रख दें तो मिथाइल मैग्नीशियम हैलाइड से अगर रिएक्शन कराएं तो क्या कुछ हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है। तो लिखेंगे यहां, यहां क्या लिखेंगे, और ये कौन सा रिएक्शन है, ये कौन सा रिएक्शन है, सब्स्टिट्यूशन। अब जरा देखिए यहां हम किससे रिएक्शन करा रहे हैं, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से। तो मिथाइल मैग्नीशियम और किससे रिएक्शन करा दें, क्लोराइड से करा देते हैं। चलिए ये है आपका क्या, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, और इस रिएक्शन को कहेंगे ग्रिग्नार्ड रिएक्शन। ग्रिग्नार्ड ये है रिएजेंट और रिएक्शन क्या होगा, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट। जरा चेक करिए, यहां से उधर लेके चले आए हैं, और ये रिएक्शन किसकी उपस्थिति में होती है, ड्राई ईथर की उपस्थिति में। क्लियर हुआ? आगे बढ़ते हैं। तो देखिए यहां से क्या निकाल दिया जाए, तो निकाल दिया जाए C S three, C S three C, तो सी, और फिर आपके पास बचेगा एडिशन होगा मिथाइल का तो सी, और फिर नाइट्रोजन आएगा तो नाइट्रोजन आएगा तो यहाँ डबल बॉन्ड और फिर नाइट्रोजन। अच्छा एक बात बताइए, डबल बॉन्ड नाइट्रोजन तो हमने लिखा, क्यों लिखा बताते हैं। डबल डबल बॉन्ड नाइट्रोजन क्योंकि ये आएगा इस कार्बन के पास, इस कार्बन के पास तो आकर के जुड़ेगा, हमने नीचे इसको लिख दिया है सी एस थ्री। नाइट्रोजन को हमने यहां लिख दिया डबल बॉन्ड के साथ, क्योंकि नाइट्रोजन की वैलेंसी तीन होती है तो नाइट्रोजन यहां हम लिख लिए, मैग्नीशियम की वैलेंसी दो तो बीच में, और क्लोरीन तो क्लोरीन। ये आपका कंपाउंड बनके आ, इतना तैयार हो गया। लेकिन फिर भी अभी हमको एसीटोन चाहिए। तो आपको याद होगा, याद क्या होगा, अभी तो हमने पढ़ाया नहीं है क्लासरूम में, लेकिन याद रखिएगा कि अगर कोई भी ग्रिग्नार्ड रिएजेंट का एडिशन प्रोडक्ट आता है और उसका अगर एसिडिफिकेशन किया जाता है, मतलब एसिड के प्रेजेंस में उसको अगर उसका रिएक्शन कराया जाता है, तो वह ये सारे प्रोडक्ट को त्याग देता है और ऑक्सीडाइज्ड होकर के सीधे कीटोन में चेंज हो जाता है। तो ये C S three, C S three और ये है कार्बन तो कार्बन, और जब एसिड है तो ऑक्सीडाइज होगा, यहां ऑक्सीजन जुड़ेगा और ये सी एस थ्री ऐसे हमने लिख दिया। आपका बन के तैयार हो गया क्या, एसीटोन। इसको आपको प्रैक्टिस करने की जरूरत पड़ेगी, जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करिएगा तब तक आपसे सवाल नहीं बनेगा, क्योंकि सवाल को प्रैक्टिस करिएगा तो ही जहन में रहेगा। और ये अभी Haloalkane Haloarene में क्वेश्चन तो दे दिया है, लेकिन सवाल है ketone, aldehyde ketone carboxylic acid chapter का। तो चलिए आप इसको लिखिए और फिर हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
अब नेक्स्ट सवाल क्या है, कह रहा but one ene to but two ene, यानी ब्यूट वन इन से ब्यूट टू इन में कन्वर्ट करना है। तो क्या होगा, एकदम ध्यान से देखिए, जब भी वन इन से टू इन कहे, थ्री इन कहे, फोर इन कहे, तो हमेशा सबसे पहले मार्कोनिकॉफ लगा दीजिए, मार्कोनिकॉफ एडिशन, और उसके बाद मार्कोनिकॉफ एडिशन लगाने के बाद आप क्या करिए, एलिमिनेशन लगा दीजिए, डबल बॉन्ड का पोजीशन चेंज हो जाएगा। तो हम करते हैं, देख, देखते हैं क्या होता है। कार्बन एटम तो सेम है, तो मार्कोनिकॉफ और आ, उसके बाद एलिमिनेशन में कभी भी कार्बन एटम तो चेंज नहीं होते हैं। तो हम देखते हैं जरा क्या क्या हो रहा है। ब्यूट वन इन, तो ये है आपका C H three C H two C H और डबल बॉन्ड सी एच टू, ये हो गया but one ene, one two three four, क्या हो गया ब्यूट वन इन। नाम तो नहीं लिखेंगे, ऊपर नाम है। से ब्यूट टू इन कराना है तो सबसे पहले क्या करिए, एच बी आर से रिएक्शन कराइए, और कौन सा रिएक्शन, मार्कोनिकॉफ, कौन सा, मार्कोनिकॉफ। आगे बढ़ते हैं। अब मार्कोनिकॉफ क्या कहता है, कहता है हाइड्रोजन वहीं जुड़ेगा जहां हाइड्रोजन की संख्या अधिक हो, तो हाइड्रोजन तो यहीं जुड़ेगा, ब्रोमीन यहां जुड़ेगा। तो अब जरा चेक करिए, का, क्योंकि carbon carbon unsaturated bond unsaturation से ही हमारा मतलब होता है, तो यहां हाइड्रोजन कम है, हाइड्रोजन यहां ज्यादा है, जहां हाइड्रोजन ज्यादा वहां हाइड्रोजन जुड़ेगा, जहां हाइड्रोजन कम वहां हेलोजन जुड़ेगा। तो चेक करिए क्या बनेगा, आपका प्रोडक्ट बनके तैयार होगा सी एच थ्री, फिर सी एच टू, फिर सी एच, नीचे आपका हम जोड़ देते हैं बी आर, और उसके बाद सी एच थ्री। दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, चेक कर लेते हैं, दिख रहा है, काम चल जाएगा। क्लियर है, बिल्कुल बिल्कुल क्लियर है। अब देखिए, अब क्या करिए, यहां से अगर आप एलिमिनेशन, बीटा एलिमिनेशन करा देते हैं, ये अल्फा ये बीटा, फंक्शनल ग्रुप वाला कार्बन अल्फा कार्बन कहलाता है और उसके बगल वाला बीटा, ये भी बीटा है। तो अब, अब देखिए बीटा एलिमिनेशन अगर कराते हैं, एलिमिनेशन रिएक्शन अगर कराते हैं, तो हाइड्रोजन यहां से और ब्रोमीन यहां से, बहुत आराम से रिएक्शन होगी। और जब भी एलिमिनेशन कराना होता है तो अल्कोहलिक KOH से रिएक्शन, KOH के प्रेजेंस में हम समझाते ऐसे भी आप लोगों को जनरल टर्म में कि यहां से KBr निकल जाएगा, यहां से OH, यहां से H, मतलब H2O निकल जाएगा, ऐसे भी समझा सकते हैं। तो यहां से बी आर यहां से एच, तो ऐसे भी हम समझा देंगे कि ये के बी आर बाहर, ये एच, ये ओ एच, तो माइनस एच टू ओ, ये के बी आर बाहर, नहीं तो बीटा एलिमिनेशन में हाइड्रोजन और ब्रोमीन बाहर निकलते हैं, माइनस एच बी आर भी आप लिख सकते हो, इसको या इसको, दोनों को, दोनों में से किसी एक को लिखोगे। तो सी एच थ्री, ये सी एच, यहां से हाइड्रोजन एक निकला है तो सी एच, और यहां एक हाइड्रोजन है, ब्रोमीन तो हट गया है तो सी एच, और ये हो गया आपका सी एच थ्री। यहां कार्बन की वैलेंसी कम है, एक डबल बॉन्ड देना पड़ेगा, क्यों? क्योंकि यहां ब्रोमीन यहां से पॉजिटिव चार्ज के रूप में बाहर निक-, नेगेटिव चार्ज के रूप में यहां से बाहर निकला है, ये पॉजिटिव चार्ज के रूप में, तो ये के प्लस, ये ओ एच माइनस, यहाँ हाइड्राइड शिफ्टिंग, सॉरी हाइड्रोजन निकलेगा एच प्लस के फॉर्म में यहाँ से, तो ये ओ एच और ये एच बाहर निकलता है, ये के प्लस बी आर माइनस बाहर निकलता है, और एच टू ओ नहीं तो अगर आप केवल अल्कोहलिक के डायरेक्ट रखते हैं तो एच बी आर भी आप बाहर निकाल सकते हैं डायरेक्ट, समझने के लिए बस ऐसे केवल। तो ये आपका हो गया वन टू थ्री फोर, तो दो नंबर पे क्या है डबल बॉन्ड, गिनती इधर से भी कर लो वन टू थ्री फोर, ये दो नंबर पर डबल बॉन्ड, तो क्या कहेंगे चार कार्बन है तो ब्यूट, दो नंबर पर डबल बॉन्ड तो टो, और उसके बाद डबल बॉन्ड का सफिक्स होता है इन, तो ब्यूट टू इन। ये आपका तैयार हो गया क्या, ब्यूट वन इन से ब्यूट टू इन। क्लियर हुआ, मतलब यहां से ये आपका तैयार हो गया। तो लिखिए, फिर आगे बढ़ते हैं, मजे लेते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते हैं। चलिए नेक्स्ट सवाल को देखते हैं। आप इसको बनाने का प्रयास भी कर सकते हैं क्योंकि ये रिएक्शन काफी आसान है, आप चेक कर सकते हैं। कह रहा है, कह रहा है कि वन क्लोरो ब्यूटेन और उसके बाद कह रहा है नॉर्मल ऑक्टेन। तो चेक करिए, ब्यूटेन से सीधा ऑक्टेन, मतलब कि ब्यूट का मतलब चार कार्बन, तो C H three C H two C H two और फिर सी एच टू और फिर कह रहा है वन क्लोरो, तो एक नंबर पोजीशन पे one two three four, one chloro और चार कार्बन हुआ तो ब्यूटेन। अच्छा, से आपको क्या बनाना है, नॉर्मल ऑक्टेन, मतलब आठ कार्बन वाला हाइड्रोकार्बन। तो यहां हम सी एच टू रख देते हैं, कितनी बार, छह बार, तो छह एक सात और ये सी एच थ्री यहां रख देते हैं। ये आपका नॉर्मल ऑक्टेन है। लेकिन आखिर होगा कैसे, तो देखिए जब भी चार कार्बन से आठ कार्बन आपको बनाना होता है, चार कार्बन से आठ कार्बन, एक कार्बन से दो कार्बन, दो कार्बन से चार कार्बन, चार कार्बन से आठ कार्बन, तीन कार्बन से छह कार्बन, मतलब कि डबल कार्बन वाला हाइड्रोकार्बन अगर आपको बनाना हो अल्काइल हैलाइड से तो हमेशा वुर्ट्ज रिएक्शन का इस्तेमाल करते हैं। तो वुर्ट्ज रिएक्शन का ही इस्तेमाल करेंगे। चेक करिए कैसे होगा। ये है C H three C H two C H two C H two C L. हम इसको जिगजैग बना दे, क्या जिगजैग बना देते नहीं, छोड़िए कोई बात नहीं। सी एच थ्री, ये सी एच टू, ये सी एच टू, ये सी एच टू, ये सी एल, ये वन क्लोरोब्यूटेन। किससे रिएक्शन कराते हैं? सोडियम से। किसके साथ? जो भी रिएजेंट दिया रहेगा उसके साथ। किसकी उपस्थिति में? ड्राई ईथर की उपस्थिति में। तो कितना मोल सोडियम चाहिए बाबू? दो मोल। ये भी कितना चाहिए? दो मोल। क्लियर हुआ? अब देखिए तो दो मोल Na, दो मोल Cl बाहर निकलेगा। अब ये ना पूरा रिएजेंट दो बार मिल गया, तो जहां से ये क्लोरीन बाहर निकलता है वहीं से C H two C H two C H two C H three वापस लिख लीजिए। तो क्या कहिएगा, देखिए सी एच थ्री, फिर सी एच टू, फिर सी एच टू, फिर सी एच टू, ऐसे तो था। तो इस प्रोडक्ट को ना हम नीचे लिख लेते हैं। इस प्रोडक्ट को कहां लिखते हैं? नीचे। कैसे? देखिए C H three, C H two, C H two, फिर सी एच टू, ये रिएजेंट, और कितनी बार है? दो बार। तो फिर सी एच टू से शुरू करिए, फिर सी एच टू, फिर C H two, C H two, C H two, C H two, और फिर लिखिए C H three, C H three. और ये देखिए सी एच टू कितनी बार है? छह बार, एक दो तीन चार पांच छह, C H three, C H three, मतलब C H three, C H two छह बार और फिर C H three, C H three, C H two छह बार, सी एच थ्री। ये आपका है नॉर्मल ऑक्टेन। कार्बन के पेरेंट चैन अगर स्ट्रेट चैन हो तो हमेशा वे नॉर्मल कहलाते हैं, इसलिए हमने उसको नॉर्मल लिखा है। क्लियर हुआ? अब इसके बाद Conversion का, मतलब एक क्वेश्चन का Conversion का ये, इसके बाद लास्ट क्वेश्चन होगा। तो चलिए, आपको ये वीडियो कैसा लग रहा है कमेंट जरूर करिएगा, और ऑनेस्ट, बिल्कुल ऑनेस्ट कमेंट होना चाहिए, और समझ आए तो ठीक, यस, आ, आप शेयर भी कर सकते हैं। हम सब्सक्राइब करने को बिल्कुल नहीं बोलेंगे, अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करिएगा। और चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, समय ज़्यादा नहीं लेंगे आपका। तो चलिए इस वीडियो का अंतिम सवाल देखते हैं। अंतिम सवाल है बेंजीन टू Biphenyl. बेंजीन से आपको Biphenyl यानी बाइफेनिल बनाना है। हिंदी का प्रोनाउंसिएशन अलग हो जाता है तो कोई बात नहीं है। देखिए आपको ये बेंजीन से Biphenyl बनाना है तो आपको ऐसे Biphenyl बनाना पड़ता है, ऐसे दो बेंजीन रिंग एक दूसरे के साथ जुड़े रहे तो ये Biphenyl है। तो ये आपको प्रोडक्ट बनाना है। बनेगा कैसे भाई? तो बेंजीन से सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, क्लोरोबेंजीन बनाना पड़ेगा। और क्लोरोबेंजीन का अगर हम लोग फिटिंग रिएक्शन करा देते हैं Na dry ether दे करके, सोडियम और ड्राई ईथर दे करके, तो काफी आसानी से हो जाएगा। कैसे होगा फिटिंग रिएक्शन, आपको हमने पढ़ा भी चुका है। ये फिटिंग रिएक्शन, यहां हम सबसे पहले क्या करते हैं, क्लोरिनेशन करा देते हैं। तो क्लोरिनेशन इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन कराते हैं, तो उसमें है क्लोरिनेशन हेलोजिनेशन में, और उसके बाद ये पहला और दूसरा क्या हो जाएगा, दूसरा Na दे दीजिए, ड्राई ईथर दे दीजिए, ऐसे रिएक्शन हो जाएगा। बहुत सारे एडुकेटर ऐसे भी लिखते हैं, कोई बात नहीं, हम लोग थोड़ा डिटेल देखेंगे। देखिए जरा, ये है आपका बेंजीन रिंग और हमने क्या किया, क्लोरीन से यहां हाइड्रोजन मौजूद होता है बेंजीन रिंग में, प्रत्येक कार्बन के पास हाइड्रोजन होता है, सभी लोग जानते हैं इस बात को। यहां भी चारों तरफ हाइड्रोजन मौजूद होता है, जहां हम हमारी जरूरत है उसको हम केवल दिखा देंगे और बाकी सबको मिटा देते हैं ताकि थोड़ा सा बल्कि ना लगे, बड़ा सा ग्रुप ना लगे। यहां देखिए क्लोरीन कितने, दो हैं, तो ऐसे इसको बना लीजिए। क्या दीजिएगा आप, FeCl3 दे दीजिए, FeCl3 दे दीजिए, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन आप करा लीजिए, हाइड्रोजन से यहाँ हाइड्रोजन के साथ क्लोरीन निकाल लीजिए, क्लोरीन को यहाँ ऐड कर दीजिए। क्या बनेगा आपके पास, ये है क्लोरीन और ये आपका क्लोरोबेंजीन तैयार हो गया। अब क्लोरोबेंजीन जब तैयार हुआ तो इस क्लोरोबेंजीन का आप क्या करिए, Na दे करके ड्राई ईथर मीडियम में फिटिंग रिएक्शन करा लीजिए। कौन सा रिएक्शन, फिटिंग रिएक्शन। तो फिर ये आपको रखना पड़ेगा दो मोल, तो दो मोल सोडियम और दो मोल Na, तो ये दोनों आ गए माइनस NaCl होकर के, और ये बचा दो बार। तो जहां से क्लोरीन निकला है वहीं से इसको ऐड कर दीजिए, जैसे अभी अभी हम लोग वुर्ट्ज रिएक्शन में नॉर्मल ऑक्टेन में हमने जोड़ा है। तो यहां चेक कर लीजिए आप, बेंजीन रिंग तो ऐसे हमने लिखा है, यहां से क्लोरीन लिखा है, तो इसको उलाट करके ऊपर से, जैसे बोतल के ऊपर बोतल, ऐसे हम लोग क्या करते हैं, देखिए ये वाला कैप हमने क्या किया, निकाल लिया, ये वाला कैप निकाल लिया, निकाल करके यहां हमने रख दिया ये वाला। फिर अब देखिए ऐसा एक और है, मतलब ये दो मोल है, दो मोल, तो एक ऐसा और है, ऐड करना है एक दूसरे के साथ, तो क्या करिएगा, ऐसे जोड़ दीजिए। तो ये आपको ऐसे भी दिखेगा, ऐसे भी आप बना सकते हैं, ऐसे भी बना सकते हैं, ऐसे भी बना सकते हैं, जैसी मर्जी आपकी। तो आप क्या करिएगा, देख लीजिएगा कि भाई किस में हमारी सुविधा है और कौन सी बात हम जल्दी समझ पा रहे हैं, उसको इस्तेमाल कर लीजिए। तो यहां से हम क्या कर रहे हैं, एक और ग्रुप यहां ऐड कर रहे हैं और हम ऐड कर रहे हैं और फिर एक बेंजीन रिंग यहां बना रहे हैं। छोटा बड़ा हो गया तो हम लोग ऐसे भी बना सकते हैं। हम्म, इसको ये हो गया आपका बाईफिनाइल, पहले नाम लिख लेते हैं, आपका क्या हो गया बाईफिनाइल। और उसी को हम लोग ऐसे ही बना सकते हैं, ये और ये ऊपर जो हमने अभी बनाया है बाईफिनाइल। तो ये आपका Conversion रहा, टोटल के टोटल दस Conversion रहे आपके पास। और अब बताइए वीडियो आपको कैसा लगा, ईमानदारी से आप बताइए, आपको ये बातें समझ आ रही है, नहीं आ रही है? आ रही है तो लाइक करिए, वीडियो को लाइक करिए, फिर अपने दोस्तों के पास आप शेयर भी कर सकते हैं, चाहे जहां कहीं भी पढ़ते हो, उससे कोई ये नहीं है। अगर बेहतर वीडियो मिल पाए किसी को तो उससे आ, अच्छी बात और किसी के लिए नहीं हो सकती है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और वीडियो देखते रहिए, पढ़ाई करते रहिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।